किसान भाइयों नमस्कार। किसान भाइयों PATEL AGRO FARMING में आपका स्वागत है। किसान भाइयों आज हम दो वैरायटियों के बारे में बात करेंगे। इसमें एक वैरायटी है COLK 16202। ये वैरायटी इस वैरायटी को हमारे शोध संस्थान लखनऊ के द्वारा कुछ किसान भाइयों को वितरित किया गया था, लेकिन ये वैरायटी हमारी बहुत सारे किसान भाइयों के पास थोड़ी मात्रा में अवेलेबल हो सकती है। इसके अलावा किसान भाइयों एक वैरायटी है जो COS 18231, जिसे शाहजहाँपुर शोध संस्थान के द्वारा ईजाद किया गया। ये वैरायटी अभी भी शोध संस्थान के द्वारा वितरित किसी भी किसान भाई को नहीं की गई है। इस प्रकार से हम समझ सकते हैं किसान भाइयों, अगर जो वैरायटी हमारी शोध संस्थान शाहजहाँपुर के द्वारा जो ईजाद हुई है उसे वितरित नहीं किया गया है तो कुछ काश्तकार भाइयों के पास कैसे करके आया। ये बात बहुत ही समझने वाली बात है। हो भी सकती है ये वैरायटी कुछ काश्तकार भाइयों के पास और नहीं भी हो सकती है। अगर हो सकती है तो कैसे हो सकती है, नहीं हो सकती है तब तो कोई बात ही नहीं। लेकिन काश्तकार भाइयों मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि जो हमारे भोले भाले किसान भाई हैं, बहुत तरह के जो सोशल मीडिया पे हमारे जो भी एक्टिविटीज़ होती रहती हैं जिसके माध्यम से एडवर्टाइजमेंट किया जाता है और बीज लेने के लिए संपर्क करें, ये सारे यूट्यूब चैनल्स हैं और कई भी सोशल मीडिया के जो प्लेटफॉर्म हैं उन पर ये सब कुछ चलता रहता है। किसान भाइयों समझने की ज़रूरत ये है, जो भी हमारे पास जैसे तरह 235 हो गया, 14201 हो गया, इन वैरायटियों से काम चलाएँ और जब ये वैरायटियाँ ज़्यादा मात्रा में अवेलेबल हो जाएंगी तब ये खुद ब खुद आपके पास आ जाएंगी। किसी भी किसान भाई को ये वैरायटी ज़्यादा महंगे में लेने की ज़रूरत नहीं है। इसके अलावा किसान भाइयों ये भी आपको सोचना पड़ेगा कि क्या ये ज़रूरी है कि जो भी मार्केट में अवेलेबल है 18231 वो ओरिजिनल ही हो, हो भी सकता है, नहीं भी हो सकता है, कई बातें हैं। लेकिन बहुत सारे किसान भाई को झांसा दिया जाता है कि आपको जित 18231 और 16202 वैरायटी आराम से काश्तकार भाइयों को मुहैया करा दी जाएंगी, लेकिन ऐसा नहीं है। बहुत बड़े लेवल पर फर्जीफिकेशन होता है और हमारे जो भोले भाले किसान भाई होते हैं वह इस फर्जीफिकेशन का शिकार हो जाते हैं। जब वो अपने यहाँ बीज लगाते जाके उसके बाद से जब डिस्ट्रीब्यूट करने का नंबर आता तब उन्हें पता चलता जाके ये बीज तो वो है ही नहीं जो हम लाए थे। तो इस प्रकार से बहुत सारी दिक्कतें आती हैं और मैं सारे किसान भाइयों को अवगत कराना चाहता हूँ, जो भी बीज लें ज़्यादा से ज़्यादा हमारे शोध संस्थान जब हमारे वितरित करते हैं बीज थोड़ी थोड़ी मात्रा में वहीं से लेके आएँ और आराम से बीज अपना बनाएं, उसके बाद से उसको बड़े स्तर पर खेत में लगाएं। इससे ज़्यादा कहीं ना कहीं बहुत बड़ा फ़ायदा हो सकता है किसान भाइयों को। लेकिन जो फर्जीफिकेशन तरीके से बीज लाते हैं और जो डुप्लीकेसी बीज में रहती है, डुप्लीकेट बीज होते हैं, उससे बहुत ज़्यादा किसान भाइयों को नुकसान होता है। किसान भाइयों फ़िलहाल जहाँ तक मेरा यही कहना है कि आप बीज कहीं का भी हो, जब तक शोध केंद्र उसे वितरित ना कर दे, तब तक उस बीज को ना लें और जिस किसान भाई से लाएँ, उससे उसकी रसीद को देखें। जो भी शोध केंद्र देता है, वितरित करता है बीज के लिए, उसकी रसीद होती है और उस रसीद में एक क्लियर हो जाता है कि हाँ भैया, इसने ये बीज लेके गया है और जब बीज लेके गया है तो वहाँ से बीज लाएँगे तो कहीं ना कहीं आपको ओरिजिनल बीज ही मिल पाएगा, जिससे हमारे किसान भाई जब दूसरे किसान भाई को बांटेंगे, बीज डिस्ट्रीब्यूट करेंगे तो उसके पास भी ओरिजिनल ही बीज पहुँचेगा, ओरिजिनलिटी उस बीज की बनी रहेगी। किसान भाइयों, सोलह दो सौ दो, अठारह दो सौ इकतीस बीज बिल्कुल भी अभी कहीं से ना लें, सिर्फ और सिर्फ शोध केंद्र के माध्यम से ही लें। इस।